मुझे बेहद खुशी है कि इस बजट के अंदर महिलाओं के लिए हर 18 साल से ऊपर की महिला के लिए हजार हजार रुपए का ऐलान किया गया है।
Wow, that sounds like a plan. Yes, Delhi के CM Arvind Kejriwal ने हाल फिलहाल में दिल्ली की महिलाओं को जो सपने दिखाए हैं, दिल तो यही कर रहा है कि भैया हम भी परमानेंटली दिल्ली शिफ्ट हो जाएं। बट ऐसा भी नहीं है कि इसका फायदा दिल्ली की हर महिला को मिलने वाला है, क्योंकि जैसे हर जगह होता है वैसे ही यहाँ भी टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई वाला मामला है, जो केजरीवाल जी ने खुद डिटेल में समझाया है। फिलहाल हम इस पर फोकस करते हैं कि दिल्ली में कितनी महिला वोटर्स हैं और इनसे लोकसभा चुनाव पर क्या असर पड़ सकता है। Directorate of economics and statistics के मुताबिक देश की राजधानी में Women Voters का पार्टिसिपेशन बढ़ता आया है। उन्नीस सौ तिरानवे से 2023 तक 30 सालों में दिल्ली में 4.24% Women Voters बढ़ी हैं। दिल्ली सरकार की women and men in Delhi 2023 report के मुताबिक दिल्ली में उन्नीस सौ तिरानवे के पांचवें असेंबली इलेक्शन में 58.27% महिलाओं ने वोट किया था, जबकि 2020 के असेंबली इलेक्शन में 62.51% महिला वोटर्स ने वोट डाला था। वहीं लेटेस्ट इलेक्टोरल रोल की बात की जाए तो दिल्ली की पॉपुलेशन दो करोड़ सत्रह लाख पैंतीस हजार आठ सौ अड़तालीस है। इसमें एक करोड़ सैंतालीस लाख अठारह हजार एक सौ उन्नीस इलेक्टर्स हैं, जिनमें से उन्यासी लाख छियासी हजार पांच सौ बहत्तर मेल वोटर्स हैं और सड़सठ लाख तीस हजार तीन सौ इकहत्तर Female voters हैं। पिछले सालों के मुकाबले दिल्ली में male voters is to female voters के रेशियो को देखा जाए तो महिला वोटर्स की संख्या पहले से बेहतर हुई है। तो अगर वोटर्स की एक कैटेगरी लगातार बढ़ रही है तो उस पर एक्स्ट्रा फोकस करना भी बनता है। देखिए, विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा, इंडिया ने over the years women voters का पार्टिसिपेशन बढ़ते देखा है और अब जब देश 18वें लोकसभा चुनाव के लिए तैयार है, नारी शक्ति ने एक बार फिर सेंटर स्टेज ले लिया है। बढ़ती Female voters को देखते हुए सभी पार्टी समझ चुकी हैं कि महिलाएं वो वोट बैंक हैं जो कई सारी सीट्स की डिसाइडिंग फैक्टर्स हो सकती हैं। इलेक्शन कमीशन ने अपनी रीसेंट रिपोर्ट में बताया है कि लोकसभा चुनाव 2024 के लिए करीब छियानवे करोड़ अट्ठासी लाख वोटर्स रजिस्टर्ड हैं। 2019 में जहां 43 करोड़ Female voters रजिस्टर्ड थी, तो 2024 में ये बढ़कर 47 करोड़ से भी ज्यादा हो गई हैं। अगर पिछले कुछ चुनावों पर नजर डालें तो महिलाओं के लिए पार्टीज की वेलफेयर स्कीम्स या फ्रीबीज ने इलेक्शन रिजल्ट्स को काफी इन्फ्लुएंस किया है। फॉर एग्जाम्पल, मध्य प्रदेश में लाडली बहन स्कीम ने बीजेपी को काफी फायदा पहुंचाया। उधर कर्नाटक में फीमेल हेड्स ऑफ फैमिलीज को फाइनेंशियल असिस्टेंस और महिलाओं को फ्री बस राइड्स ने कांग्रेस की मदद की। तो अब देश की बड़ी नेशनल पार्टीज की देखा देखी आम आदमी पार्टी भी महिलाओं को खुश करने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है।
मुझे बेहद खुशी है कि इस बजट के अंदर महिलाओं के लिए हर 18 साल से ऊपर की महिला के लिए हजार हजार रुपए का ऐलान किया गया है।
अपने घर के सारे मर्दों से भी वोट डलवानी है।
कई मर्द मोदी मोदी कर रहे हैं, उनका दिमाग आप ही ठीक कर सकते हो, कर सकते हो कि नहीं कर सकते? अगर आपका पति कहे मोदी तो बोलना शाम का खाना नहीं मिलेगा।
तो दिल्ली की महिलाओं को CM केजरीवाल ने ये बड़ी जिम्मेदारी क्यों दी है? इसको ऐसे भी समझते हैं कि दिल्ली में लोकसभा की सात सीटें हैं। पिछले दो लोकसभा चुनाव 2014 और 2019 में बीजेपी ने दिल्ली की सभी सात सीटों पर जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार दिल्ली के पॉलिटिकल इक्वेशन में ये बदलाव हुआ है कि इंडिया गठबंधन में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने हाथ मिला लिया है एंड अकॉर्डिंगली आम आदमी पार्टी चार और कांग्रेस तीन सीटों पर चुनाव लड़ रही है। So in that case aam aadmi party और कांग्रेस के वोट ट्रांसफर हुए तो बीजेपी के लिए चैलेंजिंग हो सकता है। इन सब फैक्टर्स को देखते हुए Clearly CM केजरीवाल और उनकी पार्टी जानती हैं कि महिलाएं ना सिर्फ खुद वोट देंगी बल्कि घर के male members को इन्फ्लुएंस करने में भी important role play करेंगी। करेंगी कि नहीं करेंगी? बताइए बताइए, कमेंट में बताइए और SWITCH को सब्सक्राइब करते जाइए।